नमस्कार, जय जोहार साथियों, मैं हूं आप सभी के साथ निधि भारद्वाज और मेरे साथ है सहयोगी अक्षय दुबे। साथी हम दोनों हाजिर हैं CG Round Up का नया एपिसोड लेकर और आज के इस एपिसोड में हम आपको बताएंगे दिन भर की वो बड़ी खबरें जिसके चलते प्रदेश का सियासी पारा हाई रहा। तो शुरुआत करेंगे उस खबर के साथ जिसे सुनकर निश्चित तौर पर आप भी चौंक जाएंगे। बिलासपुर से एक बेहद ही साइबर फ्रॉड का अनोखा मामला सामने आया है। इस मामले में ड्रीम गर्ल फिल्म आपने जरूर देखी होगी, आयुष्मान खुराना की ये फिल्म थी। बिल्कुल इसी फिल्म की तर्ज पर एक शख्स से एक करोड़ चालीस लाख रुपए से ज्यादा की ठगी कर ली जाती है। दरअसल ये पूरा मामला क्या है मैं आपको शॉर्ट में बताना चाहूंगी। नितिन जैन नाम का एक शख्स था, सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, बिलासपुर का रहने वाला है। ये शादी के लिए लड़की की तलाश कर रहा था। इस दौरान उसकी मुलाकात होती है आरोपी रोहित जैन से। वो उससे फोन पर बातचीत करता है। ये जो आरोपी है वो मध्य प्रदेश के मैहर का रहने वाला था। वो बताता है कि मुझे लड़की चाहिए, शादी करनी है। वो कहता है कि मेरे पास कुछ लड़कियां हैं, मैं आपको तस्वीरें भेजता हूं। जो पीड़ित होता है वो एक लड़की को पसंद करता है, एकता जैन उसका नाम रहता है। उसके बाद जो आरोपी है वो यहाँ पर अपना टैलेंट दिखाता है, मिमिक्री वाला टैलेंट दिखाता है और उसके बाद धीरे धीरे किस कदर पीड़ित को अपने जाल में फंसाते जाता है, ये बहुत ही रोचक है। दरअसल जो आरोपी है वो लड़की की आवाज़ निकालकर लगातार पीड़ित से बात करने लगता है, उसे अपने प्यार के जाल में फंसाता है, शादी का वादा दिलाता है और ना केवल लड़की का आवाज़ बल्कि वो उसके पिता की आवाज़ में उससे बात करता है, मामा की आवाज़ में बात करता है, कभी भाई की आवाज़, तो अलग अलग आवाज़ निकालकर वो लगातार लड़के से बात करता है और इस तरीके से करोड़ों रुपए वो उससे ऐंठ लेता है। और ये बेचारा प्यार का मारा जो पीड़ित है नितिन जैन, वो समझ ही नहीं पाता कि वो जिससे बात कर रहा है वो कोई लड़की नहीं बल्कि लड़का है और इस कदर वो धीरे धीरे उस पर अपनी सारी संपत्ति लुटा देता है। एक वक्त तो ऐसा भी आता है कि जब आरोपी आरबीआई अधिकारी बनकर, ईडी अधिकारी बनकर, इनकम टैक्स का जज बनकर, इस तरीके से अलग अलग अधिकारी बनकर भी आरोपी को कॉल करता है, उसे डराता धमकाता है और उससे पैसे ऐंठता रहता है। जब पीड़ित को अंदाजा लगता है कि वो जिससे बात कर रहा है वो कोई लड़की नहीं बल्कि लड़का है, इसके बाद वो सीधे थाने पहुंचता है। थाने जाने के बाद वो शिकायत करता है। पुलिस टीम फौरन एक्शन में आती है और एक महीने तक ये पूरी जो जांच पड़ताल है वो चलती है और आखिरकार आरोपी को पकड़ लिया जाता है। मध्य प्रदेश से उसकी गिरफ्तारी होती है और आपको बताना चाहेंगे कि जब उसकी गिरफ्तारी भी होती है अक्षय, तो वो पुलिस को अनोखी तरीके से आवाज निकालकर दिखाता है कि किस तरीके से वो आरोपी जो है वो पीड़ित को अपने जाल में फंसाने की कोशिश करता था। बहुत ही इसका जो वीडियो है वो वायरल हो रहा है, हमने अपने चैनल में डाला भी है। अगर आपको ये खबर पूरी देखनी है तो आप हमारे चैनल में जाइए, आपको वहां पर ये खबर जरूर मिल जाएगी। लेकिन एक और बहुत इंटरेस्टिंग बात है, आपको मैं यहाँ पर दर्शकों को भी बताना चाहूंगी।
आरोपी यहाँ पर कहता है कि जब पीड़ित का पैसा खत्म हो गया था तो मैं उसकी मदद भी करता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैंने सिर्फ उससे पैसे लिए हैं। जब नितिन का पूरा पैसा खत्म हो गया तो मैंने उससे कुछ पैसे वापस भी दिए, लेकिन अब जो आरोपी है वो पुलिस की गिरफ्त में है। चलिए रुक करते हैं अब अगली खबर की ओर और अक्षय आपको बताएंगे कि आखिर वो कौन सी खबर है।
बिल्कुल, जो बिलासपुर में ये घटना हुई उसमें मैं भी देखकर काफ़ी हैरान था और परेशानी की बात भी है कि अब सहज तौर पे आप किसी पर यकीन नहीं कर सकते, आवाज़ सुनकर तो बिल्कुल भी नहीं। इसलिए मैं चाहता हूँ आप वो खबर देखें और आप भी सतर्क हो जाएं। लेकिन अब सतर्कता बरतने की बारी एक बार फिर सत्तारूढ़ पार्टी की है, बीजेपी की है, क्योंकि लगातार फिर उन पर हमले बोले जा रहे हैं। आज वित्त आयोग की बैठक चल रही है जिसमें छत्तीसगढ़ में आगे की जो कार्य योजना होगी और ख़ास तौर पे जो वित्त मंत्रालय है उसमें मुख्य रूप से भूमिका होती है। लेकिन विपक्ष का कहना है कि जो वित्त आयोग है और जो ख़ास तौर पे वित्त मंत्री हैं ओपी चौधरी, ये तो दो हज़ार सैंतालीस की योजना बना रहे हैं। दीपक बैज का ये निशाना है, उन्होंने कहा है कि दो हज़ार सैंतालीस की योजना यानी कि अभी कुछ नहीं होना है और वित्त मंत्री कुछ कर नहीं रहे हैं। ये बहुत बड़ा उनके ऊपर आरोप है। और साथ ही उस घटना की ओर चलते हैं क्योंकि लगभग पाँच दिनों में कई बड़ी घटनाएं हुई है जगदलपुर में, बस्तर में, सुकमा में। सुकमा की घटना की ओर मैं आपको ले चलता हूं, जहां एक जन अदालत लगाई जाती है और जन अदालत में सज़ा दी जाती है तीन ग्रामीणों को। पहले तो बेदम पिटाई की जाती है, उसके बाद एक ग्रामीण की हत्या कर दी जाती है। आरोप है कि इन्होंने पुलिस की मुखबिरी की। मुखबिरी आप देखते ही होंगे छत्तीसगढ़ के प्राय जो नक्सल इलाके हैं उसमें दो तरह की मौतें होती हैं। एक तो है कि नक्सल होने के आरोप में पुलिस की गोली चलती है, किसी की मौत होती है। वहीं नक्सलियों की ओर से पुलिस मुखबिरी के शक में, संदेह में ऐसी घटनाएं आम हो गई है। जनताना अदालत जो आप जो परिचित ना हो उनके लिए बता दूं कि एक समानांतर सरकार है जो नक्सल इलाकों में ये चलाई जाती है नक्सलियों की ओर से, माओवादियों की ओर से। और इस अदालत में ग्रामीण बैठते हैं और जो नक्सल कमांडर हैं या फिर उनके नक्सल लीडर हैं वो बैठते हैं और उसके बाद उन पर आरोप लगाया जाता है जो जिन ग्रामीणों की पकड़ कर लाए रहते हैं। उसके बाद वो अदालत उनको एक फैसला सुनाती है। इसे हम कंगारू कोर्ट भी कह सकते हैं। जैसे ही फैसला होता है उसके बाद उस पर अमल किया जाता है। वहीं तो एक ग्रामीण की धारदार हथियार से गला रेत कर हत्या कर दी गई, वहीं बाकी जो ग्रामीण थे, तीन ग्रामीण, उन उनकी पिटाई की गई और चेतावनी देकर उनको छोड़ देने की बात सामने आई है। अब पुलिस इस पर आगे क्या कार्रवाई करेगी ये देखने वाली बात होगी।
इलाके में सर्च ऑपरेशन बढ़ा दिया गया है और निश्चित तौर पर नक्सलियों की तरफ से ये कायराना करतूत थी और लगातार हम देख रहे हैं कि किस तरीके से बस्तर के अंदरूनी इलाकों में फोर्सेस जो हैं वो जा रहे हैं, पुलिस कैंप खुल रहे हैं और इससे नक्सली बौखलाए हुए हैं और इसलिए नक्सली अपनी मौजूदगी दर्ज करवाने के लिए और एक बार फिर से अपनी दहशत फैलाने के लिए इस तरीके की घटना को अंजाम देते रहते हैं। सुकमा में भी उन्होंने यही किया, चार नक्सल चार ग्रामीणों को पहले तो उन्होंने अगवा कर लिया, उसके बाद उन्होंने मंगलवार रात को जन अदालत लगाई, जैसा कि अक्षय ने आप लोगों को बताया। सबके सामने एक युवक की बहुत ही बेरहमी से हत्या कर दी। महज 20 साल का वो युवक था। बाकी तीन ग्रामीणों को भी जमकर पीटा। चेतावनी देकर छोड़ दिया गया है कि अगर कोई पुलिस मुखबिरी करते हुए पाया गया या भनक भी उन्हें लगी कि वो इस तरीके से काम कर रहे हैं तो उन्हें छोड़ा नहीं जाएगा। बहरहाल पुलिस तो अब मामले की जांच कर रही है, लेकिन इलाके में दहशत का माहौल जरूर है। अब आपको एक बार फिर से मैं एक पुरानी घटना की ओर ले जाना चाहूंगी जिससे छत्तीसगढ़ दहल गया था। राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के वक्त 20 जनवरी का वो दिन था जब साधराम यादव, जो कि कवर्धा के रहने वाले थे, कवर्धा के लालपुर गांव, वहां पर उनकी हत्या कर दी जाती है। 21 जनवरी की सुबह उनकी लाश मिलती है। क्योंकि राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा थी उस दिन, इसलिए ये जो मामला है वो बहुत ज्यादा सुर्खियों में बन जाता है, क्योंकि इसके आरोपी होते हैं मुस्लिम। पांच आरोपियों को पुलिस गिरफ्तार करती है, चार इसमें से मुख्य आरोपी होते हैं, एक नाबालिग होता है। और इस पूरे मसले में जब पुलिस जांच कर रही होती है तो टेरर कनेक्शन की भी बात सामने आती है। अब इसी मामले में एक बड़ा डेवलपमेंट सामने आया है। पुलिस ने इस मसले पर दो जो मुख्य आरोपी थे उन पर यूएपीए के तहत कार्रवाई की थी और उनके जो फोन थे उन्हें फॉरेंसिक जांच के लिए भेजा गया था और आखिरकार जो फोन में जो कुछ डेटा था उसकी जानकारी सामने आ चुकी है। और ये बहुत ही चौंकाने वाली बात है अक्षय, क्योंकि पुलिस पहले से दावा कर रही है कि जो ये आरोपी थे वो आतंकी गतिविधियों से प्रभावित थे, उनका कुछ ना कुछ कनेक्शन जरूर है। अब इसका प्रूफ भी पुलिस को मिल चुका है, क्योंकि जो मेन आरोपी है वो उसका फोन पूरी तरीके से टूट चुका था। पांच साल ये पुराना फोन था। फॉरेंसिक वालों ने भी पहले हाथ खड़े कर दिए थे कि हम इसका डेटा रिकवर नहीं कर पाएंगे, लेकिन जब ऊपर से बहुत ज्यादा दबाव आया तब आखिरकार डेटा की रिकवरी हुई। और न, सोचने वाली बात यह है कि डेटा रिकवरी जो हुई उसकी जो रिपोर्ट है वो अप्रैल में ही सामने आ चुकी थी, लेकिन ये लापरवाही अधिकारियों की थी कि किसी ने इस पर ध्यान नहीं दिया क्योंकि चुनाव का वक्त था। हालांकि जब जानकारी डिप्टी सीएम विजय शर्मा को लगी, जो उसी इलाके से विधायक हैं, उसी निर्वाचन क्षेत्र से आते हैं, तब उन्होंने जमकर फटकार लगाई और अब इस मामले में एक बार फिर से जो जांच है वो तेज गति पर पकड़ चुकी है। अब आपको मैं फटाफट ये भी बता देती हूँ कि मोबाइल के डेटा में से क्या कुछ मिला। तो जो जानकारी निकलकर सामने आ रही है उसमें ये बात सामने आई है कि आरोपी का जो कनेक्शन है वो जम्मू कश्मीर से है। लगातार वो जम्मू कश्मीर आना जाना किया करता था, वहां पर कुछ संदिग्ध लोगों से उसकी बातचीत भी है, उसके फोन पर कुछ संदिग्ध टाइप के वीडियो और ऑडियोज भी मिले हैं। पुलिस इसी मसले पर अब पूरी आगे अपनी जांच बढ़ाएगी और पुलिस का ये दावा है कि इस सबूत के आधार पर जो उन्होंने धारा लगाई थी यूएपीए की, वो इससे और भी ज्यादा मजबूत हो जाएगी।
हालांकि निधि, ये देखने वाली बात होगी जब कोर्ट में मामला जाएगा तब ये कितने देर तक ये मामला टिक पाता है, क्योंकि एनआईए की भी अभी फिलहाल इस मामले में चुप्पी बनी हुई है और आतंकी कनेक्शन स्थापित करने में पुलिस के पसीने छूट रहे हैं, क्योंकि अगर ये इतना आसान होता तो अब तक कुछ और सुराग भी हाथ लग चुके होते। अब हालांकि पुलिस की ओर से दावा किया गया है कि कुछ संदिग्ध फोटो मिले हैं, लेकिन जो संदिग्ध फोटो मिले हैं क्या वो वाकई में आतंकी कनेक्शन उनका है या नहीं है, या सिर्फ एक धर्म विशेष होने की वजह से ऐसी बातें फैलाई जा रही है, क्योंकि विपक्ष का तो ये आरोप भी सामने आते रहता है। तो ऐसे में पुलिस को ही बहुत काम करना बाकी है इस पूरे मसले पर। साथ ही अब देखिए दीपक बैज की मैं आरोपों पर बात कर रहा था। दीपक बैज ने कहा है कि लगातार छत्तीसगढ़ में जो हत्याएं हैं, ऐसे मामले बढ़ रहे हैं और सरकार इसमें कुछ भी नहीं कर पा रही है। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करते हैं और जो जगदलपुर में मामला भी हुआ है, चोरी, चोरी का एक संदेश जताया गया, लेकिन जो चोर आए थे उन्होंने हत्याएं की हैं। तो इस पर भी अब विपक्ष काफ़ी सरकार के ऊपर बहुत सारे आरोप लगाए जा रहे हैं। और देवेंद्र यादव का एक मसला भी सामने आया है, आ, उनको नोटिस जारी हुआ था बलौदाबाजार मामले में और उसके बाद वो अपना जवाब तलब किए, लेकिन अब उनके उनकी ओर से ये आरोप लगाया गया है कि सरकार इस पर राजनीतिक रूप से बदला ले रही है और उन्होंने हाई कोर्ट की ओर रुख किया है और मांग की है कि इसकी जांच होनी चाहिए क्योंकि सरकार सियासी तौर पे बदला ले रही है। तो बलौदाबाजार का जो मामला है वो एक बार फिर सुर्खियों में है। आगे हम इस पर और भी चर्चा करेंगे अपने दूसरे कार्यक्रम में, लेकिन छत्तीसगढ़ में इतना तो ज़रूर हो गया है कि कांग्रेस के हिस्से में कई सारे ऐसे मामले आ गए हैं जिस पर आराम से वो आंदोलन भी कर सकती है और सर, जो सरकार है, साय सरकार, उसको उसकी घेराबंदी भी कर सकती है। लेकिन एक बड़ी खबर की ओर मैं अब रुख कराना चाहूँगा और आपसे भी मैं इस पर आपकी प्रतिक्रिया लूँगा, क्योंकि पाँच सौ रुपये में सिलेंडर जो सब लोगों से जुड़ा हुआ मसला है और पाँच सौ रुपये में सिलेंडर का इंतज़ार छत्तीसगढ़ के हर लोगों को है और ख़ास तौर पे महिलाओं को तो है ही। और इस ओर सीएम साय ने इशारा कर दिया है कि ये अब इसकी शुरुआत बहुत जल्द हो सकती है। हालांकि उन्होंने कोई तारीख नहीं बताई है। जब कल कार्यकारिणी की बैठक थी, बीजेपी के तमाम बड़े दिग्गज नेता मौजूद थे और साय ने कहा कि हम अधिकतर वादे पूरे कर दिए हैं और जो मोदी की गारंटी है वो इसका मतलब है कि गारंटी की भी गारंटी है।
गारंटी है।
ऐसे में वो पाँच सौ रुपये में सिलेंडर का भी जिक्र करते हैं, जिसे माना जा रहा है कि अब सरकार जल्द ही इस पर कोई बड़ा एक्शन ले सकती है।
जल्द ही।
इसे लग रहा है कि अब जो गृहिणियां हैं उनके चेहरे पर मुस्कान आ जाएगी।
हम्म, हम्म, बिल्कुल, क्योंकि महतारी वंदन योजना में लगातार कांग्रेस आरोप लगा रही है कि सभी महिलाओं को इसका लाभ नहीं मिल पा रहा है। जितनी महिलाओं को पैसा देने का दावा बीजेपी की सरकार कर रही है, धरातल पर वो आंकड़े सही नहीं है, झूठे हैं। और भी कानून व्यवस्था को लेकर हो, चाहे बिजली के बढ़ते दाम को लेकर हो, कांग्रेस फिलहाल काफी ज्यादा अटैकिंग मोड पर है। और इस बीच अगर बीजेपी की तरफ से, सरकार की तरफ से ये ऐलान होता है तो निश्चित तौर पर बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ने वाला है। और महिला तो महिलाएं जो जिनके खाते में पहले से पैसे आ रहे हैं वो तो फिलहाल खुश नजर आ रही हैं, लेकिन वाकई पाँच सौ रुपए में सिलेंडर गैस का जो गैस सिलेंडर का इंतजार पूरे प्रदेशवासियों को है, और अगर ऐसा होता है तो बीजेपी की एक बड़ी गारंटी एक बार फिर से पूरी होने जा रही है। तो आज के हमारे इस चर्चा में इतना ही। आगे भी हम आपको इस तरीके की खबरों से रूबरू करवाते रहेंगे। फिलहाल मुझे और मेरे सहयोगी अक्षय को दीजिए इजाजत, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार, जय जोहार।